Hello guys, welcome to be the topper. And आज की वीडियो जैसे आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, हम लोग बात करने वाले हैं क्लास 11 मार्केटिंग की। सो मैं आपको बता दूं कि अगर आपके पास मार्केटिंग है तो ऑफकोर्स आप मेरे चैनल पे नए होंगे। तो इससे पहले मैं FMM ही पढ़ाती थी अपने चैनल पर, पर बहुत बहुत दिनों से मैं देख रही हूँ कुछ बच्चे मुझे बार बार बोल रहे थे मैम मार्केटिंग पढ़ाओ, मार्केटिंग पढ़ाओ। तो ये एक ट्राई है, आप इस पूरे वीडियो को देखना। अगर आपको कैसा लगता है just let me know in the comment box. अगर कुछ इम्प्रूवमेंट मैं कर सकती हूँ तो मुझे वो भी बताना, और भी अगर मैं आपके लिए आपकी हेल्प करने के लिए और भी क्या कर सकती हूँ वो सब आप मुझे कमेंट्स में बताना, ठीक है। तो आज की ये जो वीडियो है ये हमारा यूनिट 1 का रहेगा और मेरा तरीका ये होता है मैं सीधे बुक खोल के PDF से पढ़ाती हूँ जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं ताकि आपको बिल्कुल सामने मिल जाए, ठीक है। तो हम लोग पढ़ेंगे यूनिट 1 और यूनिट 1 का जो टाइटल है हमारे पास, थोड़ा सा डिस्कस करेंगे इसको। इसका जो टाइटल है, यूनिट टाइटल है, वो है इंट्रोडक्शन टू मार्केटिंग। जैसे आप क्लास 11th में बुक का नाम ही मार्केटिंग है, तो जो यूनिट 1 है वो भी आपको मार्केटिंग का एक छोटा सा इंट्रो देगी, जिसमें कुछ सेशंस होंगे और उसके बारे में वहाँ पे मार्केटिंग के कॉन्सेप्ट, डेफिनेशन और उसके अलग अलग चीज़ों के बारे में आपको जानने को मिलेगा। तो ये वीडियो छोटा ही है, आप इसको पूरा देखें। Session 1, introduction to concept and definition of marketing. सबसे पहले जो चैप्टर का सेशन 1 होगा उसमें वहाँ पर आपको मार्केटिंग का जो कॉन्सेप्ट है, what is marketing all about, और आपको इस चैप्टर में पता चलेगा मार्केटिंग की डेफिनेशन के बारे में। आगे देखते हैं कुछ और भी सेशंस हैं जहाँ पर आपको क्या पता चलेगा। तो जो हमारा सेकंड सेशन होने वाला है वहाँ पे हमें पता चलेगा scope and importance of marketing. Marketing का क्या स्कोप है, क्या इंपॉर्टेंस है, ये आपको पता चलेगा। तो सेशन 3 है हमारे पास, journey of marketing through different marketing philosophies. अलग अलग मार्केटिंग फिलोसफीज के थ्रू हमको मार्केटिंग की एक पूरी जर्नी के बारे में पता चलेगा कि किस तरीके से हमें इसको समझना चाहिए, किस तरीके से मार्केटिंग का इवोल्यूशन हुआ। और सेशन 4 में हमको ये पता चलेगा कि what is the difference between marketing and selling. तो आज का ये जो वीडियो है, जो भी मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ, मैं इसको शुरू करती हूँ। और सबसे पहले इस जो चैप्टर है, जो पूरा यूनिट है, इसका ऑब्जेक्टिव आपको बता दूं कि ये चैप्टर पढ़ने के बाद आपको मार्केटिंग का मीनिंग एंड कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। आपको ये समझ में आ जाएगा कि मार्केटिंग का मार्केटर के लिए क्या इंपॉर्टेंस होता है, कंज्यूमर के लिए क्या इंपॉर्टेंस होता है एंड सोसाइटी के लिए मार्केटिंग का क्या इंपॉर्टेंस है, मार्केटिंग का स्कोप कितना है। Because आप ये subject as a vocational subject पढ़ रहे हो तो कितना स्कोप है कि आपको कोई जॉब मिलेगा या फिर आप एक अच्छा करियर ले पाओगे, बना पाओगे इसमें, और आप डिफ्रेंशिएट कर पाओगे मार्केटिंग एंड सेलिंग में। आप ये जो मार्केटिंग की पूरी जर्नी है, कहाँ से मार्केटिंग शुरू होती है, किस क्या क्या तरीके होते हैं मार्केटिंग करने के, इस कुछ कीवर्ड्स का मतलब समझोगे जो मार्केटिंग के फील्ड में इम्पोर्टेंट है, इसको आप जानोगे। तो सबसे पहले हम शुरू करेंगे अपना इंट्रोडक्शन।
तो इंट्रोडक्शन में हमको देखो भाई यही बताया गया है कि अगर हम अपनी लाइफ का एक टिपिकल डे ले लें तो उसमें हम अपना जो डे होता है वो डिफरेंट सॉर्ट्स ऑफ प्रोडक्ट्स है उनको कंज्यूम करके, अलग अलग चीज़ों को कंज्यूम करके अपने डे को शुरू करते हैं। जैसे हम मॉर्निंग में उठते हैं और जब रात में हम बेड पे जाते हैं सोने के लिए, अलग अलग टाइप की चीज़ें होती हैं। आप सुबह उठते हो, ब्रश करते हो, टूथपेस्ट होता है आपके पास, आप सोते हो जिन मैट्रेसेस पे, जो आप ओढ़ते हो ब्लैंकेट, या फिर आप कहीं जाते हो, आप कोई बाइक से जा रहे हो, आप किसी बस से जा रहे हो, आप किसी ब्रांड के कपड़े पहन रहे हो, किसी ब्रांड के शूज़ पहन रहे हो, गॉगल्स लगा रहे हो, परफ्यूम लगा रहे हो, सोप यूज़ कर रहे हो, परफ्यूम यूज़ कर रहे हो, ये सब अलग अलग तरीके की चीज़ें होती हैं जो कि हम डेली लाइफ में इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। और जैसे यहाँ पर भी बताया है कि हम बाथ लेते हैं, सोप इस्तेमाल करते हैं, शैम्पू यूज़ करते हैं, आप ब्रेकफास्ट में पराठा खा सकते हैं, ब्रेड, बटर मिल्क ये सब खा सकते हैं। तो ये सब जो चीज़ें होती हैं ये अलग अलग कंपनी, अलग अलग ब्रांड्स, अलग अलग मार्केटर्स की होती हैं, अलग अलग लोगों ने इन चीज़ों को बनाया हुआ होता है। और जो गैजेट्स हम through out the day use करते हैं, जैसे ये जो मैं वीडियो बना रही हूँ, ये वीडियो मैं टैब से बना रही हूँ, अब मैं इसको एडिट करूँगी लैपटॉप पे जाऊँगी, अगर मुझे कुछ और देखना होगा तो मैं अपने फ़ोन पे देखूँगी। तो ये सारी चीज़ें हो गई, अलग अलग टाइप के गैजेट्स हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। जो टेलीविज़न शोज़ होते हैं हम देखते हैं उसको एंटरटेनमेंट के लिए, बुक्स एंड न्यूज़पेपर पढ़ते हैं इंफॉर्मेशन के लिए, हम जिन बेड मैट्रेसेस पे सोते हैं उन, ये सारी चीज़ें इतनी एंडलेस हैं कि हम सुबह से उठकर शाम तक हम इतना सब कुछ कर लेते हैं अपनी लाइफ में। बट हम ये, जैसे आज ही मैंने थोड़ी देर पहले टकाटक खाया, पर मैंने वो खा लिया कुरकुरे का पैकेट, बट मैंने उस पर ये नहीं देखा कि उसको किसने बनाया, किसने उसकी मार्केटिंग की। नहीं, मेरे को इससे क्या घंटा फ़र्क पड़ता है, मेरे को मिला मैंने खा लिया, अब जाए चीज़ें भाड़ में, मुझे क्या लेने देना है, मेरे को इससे कोई लेने देना नहीं है। बट पूरे दिन में हम जो चीज़ें इस्तेमाल करते हैं उसके पीछे एक पूरे साइंटिफिक मेथड है जो कि मार्केटिंग कंपनीज चला रही हैं, अलग अलग ब्रांड्स चला रहे हैं, और जिसका एक पार्ट आपको बनना है ताकि आपका एक करियर जो है वो अच्छा हो सके। क्योंकि ये पूरा एक बहुत ही ज़्यादा लंबा प्रोसेस है कि कोई चीज़ प्रोड्यूसर ने बनाई, उसकी मार्केटिंग हुई एंड उसके बाद वो फाइनल कंज्यूमर तक आ गया और उसके बाद ही आपको बेसिकली पैसा मिलेगा जिससे आपकी अर्निंग होगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। Have you ever thought of where do these products come from? हमने कभी भी ये सोचा है कि ये चीज़ें कहाँ से आती हैं? नहीं, अगर आपने सोचा हो तो वेल एंड गुड, मैं नहीं कभी सोचती इसके बारे में कि ये सब चीज़ें कहाँ से आती हैं। बस जल्दी से कुछ मिला खा लिया, कुछ यूज़ करने का मिला यूज़ कर लिया। कौन इनको मैन्युफैक्चर करता है, मैं नहीं सोचती।
नॉर्मल लोग नहीं सोचते हैं, ठीक है। जो ज़्यादा बुद्धिमान होते हैं उनके दिमाग में हो सकता है ये सवाल आते हो, बट नॉर्मल लोगों के दिमाग में ये सवाल नहीं आता, ठीक है। तो यहाँ पर तीन क्लासेस होती हैं पूरा कंप्लीट प्रोसेस ऑफ कंजम्पशन का, कि there are three classes involve in the complete process of consumption. किस तरीके से कंज्यूमर उस चीज़ को कंज्यूम करेगा, इसकी तीन क्लासेस हैं बेसिकली। पहला the manufacturer और प्रोड्यूसर कह सकते हो, दूसरा the marketer and तीसरा आपका एंड यूजर। पहला क्या हो गया, जो भाई उस प्रोडक्ट को बना रहा है वो मैन्युफैक्चरर हो गया, और जो उसकी मार्केटिंग कर रहा है, सेलिंग कर रहा है, उसके बारे में एडवर्टीजमेंट कर रहा है, उसको डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है, वो मार्केटिंग हो गई, एंड एंड यूजर तक वो पहुंचता है। तो ये तीन क्लासेस हो गए कि किस तरीके से कोई भी प्रोडक्ट कंज्यूम किया जाएगा। अब मैन्युफैक्चरर is someone, अब यहाँ पर जो चीज़ है वो थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि एक मैन्युफैक्चरर वो इंसान होता है someone who makes products in a factory. एक मैन्युफैक्चरर का मतलब होता है कि कोई एक ऐसा पर्सन जो कुछ भी प्रोडक्ट बना रहा हो एक फैक्ट्री में, ठीक है। तो वो कोई नीडल से लेके कोई प्लेन तक कुछ भी हो सकता है। तो एक आप सुई बना सकते हो, कुछ भी जो चीज़ें यहाँ बन रही हैं, जो फैक्ट्री में बन रही हैं, उसको बनाने वाले को हम बोलते हैं मैन्युफैक्चरर, ठीक है। अब producer is someone who makes the product but not in a company. एक मैन्युफैक्चरर वो इंसान होता है जो कुछ भी प्रोडक्ट बनाता है वो फैक्ट्री में बनाता है, वेराइज एक प्रोड्यूसर उस बंदे को कहा जाता है जो कुछ प्रोडक्ट तो बनाए बट वो फैक्ट्री का इस्तेमाल नहीं करे और फैक्ट्री में नहीं बनाए, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कोई फार्मर होता है तो वो फार्मर अपने खेत में फल और वेजिटेबल्स को ग्रो करते हैं। On the other hand marketer is someone who performs various activities to facilitate exchange of goods and services between the producers और manufacturers and users, consumer of the product. Marketer एक ऐसा इंडिविजुअल होता है जो बहुत सारी वेरियस एक्टिविटीज को परफॉर्म करता है। क्यों? क्योंकि वो गुड्स एंड सर्विसेज को, जैसे ये प्रोड्यूसर है, ठीक है, ये प्रोड्यूसर या फिर स्लैश मैन्युफैक्चरर कह सकते हो आप, बीच में मार्केटर हो गया, बेसिकली एक तरीके का डिस्ट्रीब्यूशन का काम क्योंकि कर रहा है तो ये बीच में आएगा, और उसके बाद हमारा एंड कंज्यूमर होता है, ठीक है। तो एक जो मार्केटर है वो प्रोड्यूसर और मैन्युफैक्चरर आप कह सकते हो, उसकी एक हेल्प करता है कि उसका प्रोडक्ट वो जाके एंड कंज्यूमर तक पहुंचा देगा, ठीक है। तो ये चीज हो गई कि मार्केटर क्या होता है, जो एक प्रोड्यूसर या मैन्युफैक्चरर और यूजर के बिटवीन काम करे, उसको हम लोग मार्केटर बोलते हैं। तो I hope आपको जो मैं बता रही हूँ वो समझ आ रहा होगा। अगर आपको समझ में नहीं आता feel free to comment in the comment box कि मुझे कुछ अलग करना चाहिए ताकि मैं आप लोगों को बिल्कुल उस तरीके से समझा सकूँ।